हेलो दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं सूजी का इतना टेस्टी नाश्ता कि जिसके आगे कचौरी समोसा भी एकदम बेस्वाद लगेगा। तो सूजी के साथ हम मुरमुरे से इसे नाश्ते को बनाने वाले हैं। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो एक बाउल ले लेंगे और ये हम डेढ़ कप मुरमुरे ले रहे हैं। तो बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनता है। आप इस तरीके से अगर बनाएंगे, इसमें हम पानी डाल लेंगे। तो खूब सारा पानी डाल के और इसे थोड़ा देर ऐसे हाथ से नीचे को करके डुबो के रख देंगे तो अच्छे सॉफ्ट हो जाएंगे। इसे दो मिनट के लिए ऐसे ही पानी में छोड़ देंगे हम अभी। तो दो मिनट हो गए हैं। उसके बाद क्या करेंगे कि इसको पानी को हम हटा लेते हैं। तो ये हमने पानी को हटा के इसे छन्नी में रख दिया है। तो दो मिनट छन्नी में ही रहने देंगे, अच्छे से पानी निकल जाएगा। उसके बाद हम मिक्सी का छोटा वाला जार ले लेंगे और इसे जार में डाल देते हैं। तो बिल्कुल अच्छे से पानी इसका निकल गया है। तो इसे सारे को ही हम जार में डाल के और इसे ग्राइंड कर लेंगे। एकदम जैसे पेस्ट बनता है वैसे बना लेंगे। तो ये आप देखिए, तो ये मुरमुरे का पेस्ट बन के तैयार हो गया है। उसके बाद एक बाउल ले लेंगे और बाउल में इसे पेस्ट को हम बाउल में डाल लेते हैं। तो सारे पेस्ट को निकाल लेंगे। तो ये आप देखिए, ये हमने निकाल दिया है। उसके बाद क्या करेंगे, उसी जार को हम दोबारा ले लेंगे और ये हम सूजी ले रहे हैं। तो हमारे पास ये मोटी वाली सूजी है तो ये अच्छी बारीक भी हो जाएगी। आपके पास अगर बारीक सूजी हो तो आप वैसे ही बना सकते हैं इस नाश्ते को। इसमें हम आधा कप दही डाल लेंगे और थोड़ा सा पानी डाल लेंगे। उसके बाद हम इसे ग्राइंड कर लेंगे, एकदम पेस्ट बना लेंगे। ये आप देखिए, तो ऐसे ही पेस्ट हमें चाहिए, बिल्कुल स्मूथ सा। तो ये हमने तैयार कर दिया है। उसके बाद क्या करेंगे, जो बाउल हमने, जो मुरमुरे हमने पीस के रखे हुए थे उसी में हम इसको डाल देंगे, जो सूजी और दही का पेस्ट है, और इसे अच्छे से फेंट के अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि वो जो मुरमुरे वाला पेस्ट है वो इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ऐसे करके एक ही साइड को हम इसे घुमाते हुए और अच्छे से फेंट के, ये आप देखिए, ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए ये इसमें। तो उसके बाद क्या करेंगे कि इसे 10 मिनट के लिए हम ढक के रख लेते हैं। सूजी है तो अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी। तो ये 10 मिनट हो गए हैं। उसके बाद हम इसे चेक कर लेते हैं। तो हमें बिल्कुल भी इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल ठीक है। ये जितना भी गाढ़ा है इतना ही गाढ़ा हमें चाहिए। उसके बाद हम एक टमाटर को कट करके इसमें डाल देंगे और दो हरी मिर्ची डाल देंगे। आप चाहें तो इसमें प्याज या फिर शिमला मिर्च, गाजर वगैरह भी डाल सकते हैं, कोई भी सब्जियां डाल सकते हैं ऐसे वाली। और ग्रेट किया हुआ थोड़ा सा अदरक और थोड़ा हरा धनिया डाल लेंगे।
उसके बाद थोड़ी मसाले इसमें डाल देंगे। तो आधी चम्मच हम नमक डाल रहे हैं, नमक आप स्वाद के अनुसार डालिएगा। थोड़ा सा जीरा डाल लेंगे, आधी चम्मच से भी कम ही है। और थोड़ा सा हम गरम मसाला इसमें डाल लेंगे, थोड़ा सा अजवाइन डाल लेंगे, थोड़ा चिली फ्लेक्स डाल लेंगे। आप चाहें तो लाल मिर्ची पाउडर भी इसमें डाल सकते हैं, या फिर हरी मिर्ची की मात्रा आप बढ़ा दीजिएगा। अगर बच्चों के लिए बना रहे हो तो फिर हरी मिर्ची डालना ठीक नहीं है, फिर तो आप लाल मिर्ची पाउडर हल्का सा डाल सकते हैं। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ऐसे करके जो भी हमने मसाले डाले हैं वो अच्छे से इसमें मिक्स हो जाएं। तो ये अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है। तो इसको थोड़ी देर के लिए रख देते हैं ढक के। और इधर हमने तड़का पैन रख दिया है, उसमें दो चम्मच हमने, छोटा चम्मच है तो दो चम्मच तेल हमने डाला है और आधी चम्मच हमने राई डाली है। तो राई को थोड़ा चटकने देंगे, थोड़ा सा हींग डाल लेंगे इसमें। तो ये आप देखिए अच्छे से चटक गई है। उसके बाद थोड़ी कड़ी पत्ते को हमने थोड़ा छोटा-छोटा काट लिया था तो उसे डाल देंगे और इसको थोड़ा सा अच्छे से भून लेंगे। बहुत अच्छा टेस्ट आता है ऐसे करके आप अगर तड़का लगाएंगे तो। ये कड़ी पत्ते को भी हल्का सा भून लेंगे। तो ये आप देखिए तड़का तैयार हो गया हमारा। उसके बाद हम इस बैटर में ये तड़का डाल देंगे। तो ये तड़का डालने से हमारा नाश्ता और भी टेस्टी हो जाएगा। तो ये पूरे तड़के को इसमें डाल के और अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको ऐसे करके। तो आप चाहें तो इसमें हल्का सा इनो या फिर सोडा डाल सकते हैं, जो खाने वाला मीठा सोडा होता है वो आप हल्का सा डाल सकते हैं, लेकिन हमने कुछ भी नहीं डाला है, बस दही इसमें डाली थी। तो हम ऐसे ही इसको बनाएंगे। तो इधर हमने ये रख दिया है पैन, ये अप्पे पैन है। तो उसके बाद क्या करेंगे, थोड़ा-थोड़ा हम इसे ब्रश से हल्का हल्का तेल इसमें डाल रहे हैं, बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा ही डालेंगे और इसे थोड़ा गर्म होने देंगे। मीडियम लो पे ही रखेंगे हम गैस को। उसके बाद हम एक एक चम्मच इसमें डाल लेंगे, ज़्यादा ऊपर तक नहीं भरेंगे। तो ऐसे करके एक एक चम्मच ही हम इसमें डालेंगे। तो कोई भी चीज़ बाहर से लाने से अच्छा है कि आप बच्चों के लिए ऐसे बना सकते हैं। उसके बाद हम दो तीन मिनट के लिए इसे ढक लेंगे। तो दो तीन मिनट हमने ढक लिया था इसको, तो अच्छे हो गए हैं, ऊपर से भी ड्राई हो गए हैं। तो अब हम इसे पलट लेते हैं। ये आप देखिए कितना अच्छा कलर आने लग गया है इसमें। तो अब हम दूसरी साइड से भी इसे बना लेते हैं और सबको ही पलट लेंगे। तो कोई भी झंझट नहीं होती है इसे बनाने में, एकदम आसान होता है।
और बिल्कुल कम तेल का है ये। आपने देखा बहुत ही कम तेल में हमने इसे बनाया है। तो आप इसे बना के बच्चों को भी खिला सकते हैं, खुद भी खा सकते हैं और 10 मिनट में बन के तैयार भी हो जाता है ये नाश्ता। तो ऐसे ही हम उलट पलट करके दो तीन बार और फिर अच्छा बना लेंगे इसको। जब तक ये अच्छा कलर नहीं आ जाता है इसमें, तक हम ऐसे ही उलट पलट करके और मीडियम फ्लेम पे इसे बना लेंगे, अच्छे से करारा कर लेंगे मतलब अच्छा दिखने में भी लगे। तो ये आप देखिए एकदम बढ़िया लग रहा है देखने में। तो ऐसे ही पलट लेते हैं। तो अब हम इसे क्या करेंगे, इसे निकाल लेंगे। ये एकदम से बन के तैयार हो गए हैं। जो हमारे पास है उसे भी हम ऐसे ही बना लेंगे। तो अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आ रही हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और कमेंट में हमें ज़रूर बताना कि आपको ये नाश्ता कैसा लगा और आप हमारी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं वो भी आप ज़रूर बताइएगा। तो ये आप देखिए कितना सॉफ्ट सा नाश्ता बनके एकदम तैयार हो गया। आप चटनी के साथ, सॉस के साथ इसे खा सकते हैं। Thank you.